नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी के भाई ने लखनऊ एयरपोर्ट पर शुरू किया धरना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाई प्रहलाद मोदी को लेकर एक खबर आ रही है। बताया जा रहा है कि पीएम मोदी के भाई ने लखनऊ एयरपोर्ट पर धरने पर बैठ गए हैं। उन्होंने योगी आदित्यनाथ सरकार की पुलिस पर गंभीर आरोप लगाया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अमौसी एयरपोर्ट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाई प्रहलाद मोदी धरने पर बैठ गए हैं। उन्होंने आरोप लगाया है कि पुलिस ने उनके समर्थकों को गिरफ्तार कर लिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि जब तक उनके समर्थकों को रिहा नहीं किया जाएगा तब तक वह वहां से नहीं लौटेंगे। राजधानी रांची में अगले 48 घंटा तक मौसम साफ रहने का अनुमान है। मौसम विभाग की माने तो गुरुवार तक आसमान साफ रहेगा। वहीं 5 फरवरी को आसमान में बादल रहेंगे। 6 फरवरी को बारिश का अनुमान है। 7 से 8 फरवरी के बीच धुंध अथवा कोहरा कायम रह सकता है। बताया जा रहा है कि बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र के कारण अगले 48 घंटा के बाद मौसम में बदलाव आ सकता है। वहीं पिछले 24 घंटे में शहर का अधिकतम तापमान 25.4 डिग्री सेल्सियस तथा न्यूनतम तापमान 7.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। झारखंड में घायलों को मदद करने पर दो हज़ार रुपये। बुधवार को झारखंड कैबिनेट ने कई अहम प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगा दी है। इसके तहत जहां झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आगामी 26 फरवरी 2021 से शुरू होगा, वहीं अब राज्य में घायलों की मदद करने पर विशेष सम्मान मिलेगा। बता दें, सरकार ने संवेदनशीलता का परिचय देते हुए झारखंड गुड स्मार्टियन पॉलिसी को स्वीकृति दी है, ताकि सड़क हादसे में घायलों की मदद के लिए लोग आगे आएं और किसी के जीवन की रक्षा हो सके। अब सरकार घायलों को अस्पताल पहुंचाने वालों को प्रोत्साहन राशि देकर सम्मानित करेगी। दुर्घटना के एक घंटे यानी गोल्डन आवर में घायल को अस्पताल पहुंचाने पर उस व्यक्ति को दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे। jac board मैट्रिक और इंटर परीक्षा का शेड्यूल जारी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक और इंटर की परीक्षा का शेड्यूल जारी किया है। बता दें, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा आगामी 4 मई 2021 से शुरू होकर 21 मई 2021 तक चलेगी। जैक द्वारा संचालित मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में झारखंड से करीब साढ़े सात लाख परीक्षार्थी परीक्षा देंगे। इसके तहत ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की तारीख दूसरी बार बढ़ाई है ताकि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा देने वाले परीक्षार्थियों को कोई परेशानी न हो। झारखंड के वृद्ध और अस्वस्थ कलाकारों को मिलेगा चार हजार रुपये प्रति माह पेंशन। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने राज्य के श्रेष्ठ एवं बेहतरीन अस्वस्थ वृद्ध कलाकारों को पेंशन देने की मंजूरी दी है। एक वित्तीय वर्ष में सौ कलाकार को पेंशन दिया जाएगा। बता दें, इन कलाकारों को हर महीने चार हजार रुपये पेंशन देने के प्रस्ताव को सीएम ने मंजूरी दी है। अब झारखंड कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी।
झारखंड में आधे से अधिक हेल्थ वर्कर्स ने नहीं दिखलाई वैक्सीन में रुचि। कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव को लेकर केंद्र सरकार द्वारा कोविड 19 वैक्सीन के रूप में कोविशील्ड एवं कोवैक्सीन को मंजूरी दी गई है, लेकिन कोरोना वैक्सीन को लेकर देश में फैले अफवाहों का असर झारखंड में भी दिखा है। परिणाम स्वरूप झारखंड के कुल एक लाख बासठ हज़ार हेल्थ वर्कर्स के फ़र्स्ट फ़ेज़ में दस दिन के वैक्सीनेशन ड्राइव के लिए चिन्हित कुल छियासी हज़ार नौ सौ छियालीस वर्कर्स में से मात्र अड़तालीस हज़ार तेरह हेल्थ वर्कर्स को ही कोविड नाइन्टीन का टीका लगाया जा सका है। यानी कुल टारगेट चौवन फ़ीसदी हेल्थ वर्कर्स में से एक फरवरी 2021 तक मात्र अठारह फ़ीसदी वर्कर्स ने ही टीका लगवाया है। तीन मार्च को बजट पेश करेगी हेमंत सरकार 26 फरवरी से बजट सत्र। झारखंड 2021-22 विधानसभा सत्र को लेकर भी बुधवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में निर्णय लिया गया। बता दें, अभी तक की तैयारियों के अनुसार इस महीने के आखिरी सप्ताह में विधानसभा में बजट सत्र के आयोजन के लिए कैबिनेट से अनुमति ले ली गई है और तीन मार्च को झारखंड का बजट पेश किया जाएगा। तैयारियों के अनुसार सत्र बुलाने की तिथि 26 फरवरी तय कर दी गई है। बता दें, कैबिनेट की बैठक के बाद इसकी पुष्टि हो गई है। मंगलवार को देर शाम कैबिनेट की बैठक को लेकर जारी एजेंडे में विधानसभा सत्र की बात शामिल नहीं थी, लेकिन विधानसभा के सूत्रों के अनुसार तैयारी पूरी कर ली गई है और कैबिनेट की बैठक में यह प्रस्ताव लाया गया। राकेश टिकैत से मिले झारखंड कृषि मंत्री बादल पत्रलेख। दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे किसानों के साथ झारखंड सरकार ने एकजुटता दर्शाई है। बता दें, प्रदेश के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने किसान नेता राकेश टिकैत से मुलाकात कर उन्हें झारखंड का पानी पिलाया। बता दें, मंगलवार देर रात गाजीपुर बॉर्डर पर टिकैत से मुलाकात के बाद बादल पत्रलेख केंद्र सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि संसद से पारित तीनों कृषि कानूनों को केंद्र सरकार को तत्काल वापस लेना चाहिए। उन्होंने गाजीपुर में आंदोलन कर रहे किसानों से भी मुलाकात की। एमएसटी पर रेलवे ने लिया फैसला। कोरोना वायरस के चलते ठप हुई रेल यातायात व्यवस्था को फिर से पटरी पर लाने में जुटी रेलवे ने अब तक पैंसठ फ़ीसदी ट्रेनों का परिचालन शुरू कर दिया है। इस बीच अनारक्षित ट्रेनों और पैसेंजर ट्रेनों के यात्रियों के लिए भारतीय रेल ने बड़ा फैसला लिया है। बता दें, रेलवे बोर्ड के आदेश के मुताबिक ट्रेन सेवा बंद होने के चलते जो यात्री अपनी मासिक सीजन टिकट पर जितने दिन सफर नहीं कर सके थे, उन्हें राहत देते हुए अब बचे हुए दिनों के लिए अपने एमएसटी के उपयोग की इजाज़त दे दी गई है। राज्य में बुधवार को कोरोना के छियालीस नए संक्रमित मिले हैं। वहीं रांची व धनबाद में एक एक संक्रमित की मौत हुई है। नए संक्रमित में बोकारो, गुमला व धनबाद से तीन तीन, चतरा, देवघर से दो दो, पूर्वी सिंहभूम से आठ, गढ़वा, पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़ से एक एक और रांची से बीस नए संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार सतहत्तर है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस की संख्या चार सौ तिरपन है। भारत में बारह हज़ार नौ सौ सोलह नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख चौवन हज़ार सात सौ बयालीस है। वहीं भारत में एक्टिव केस एक लाख बावन हज़ार तीन सौ साठ है।
चतरा से अमेरिकन राइफल के साथ उग्रवादियों का सहयोगी गिरफ्तार। चतरा पुलिस और सीआरपीएफ ने लवालोंग थाना क्षेत्र में छापेमारी कर उग्रवादियों के एक सहयोगी को हथियारों के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें, पकड़ा गया उग्रवादियों समर्थकों प्रतिबंधित संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के लिए काम करता था। उसके पास से एक अमेरिकन राइफल, एक बोल्ट राइफल और भारी मात्रा में कारतूस बरामद किए गए हैं। बीआरपी सीआरपी के समायोजन का तैयार होगा प्रस्ताव। समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत प्रखंड साधन सेवी तथा संकुल साधन सेवी महासंघ ने अपनी मांगों को लेकर बुधवार को झारखंड शिक्षा परियोजना कार्यालय के समक्ष आक्रोश सभा की। शिक्षा विभाग में रिक्त पड़े पदों पर समायोजन, नियमितीकरण तथा अन्य लंबित मांगों के समर्थन में आहूत इस सभा में राज्य के सभी 24 जिलों से आए बीआरपी सीआरपी मौजूद थे। बता दें, आक्रोश सभा में महासंघ को समर्थन देने के लिए गोमिया विधायक लंबोदर महतो भी पहुंचे और आश्वासन दिया कि इस संबंध में शिक्षा सचिव, मुख्य सचिव एवं मुख्यमंत्री से मिलकर उनकी बात को रखेंगे एवं विधानसभा में भी उनकी आवाज़ को बुलंद करेंगे। चार साल में 24 लाख किसानों को बनाएंगे लाखपति, कृषि मंत्री बादल। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने किसानों की आय दोगुनी करने के केंद्र सरकार के लक्ष्य से कहीं आगे बढ़ते हुए झारखंड के किसानों को लाखपति बनाने का वादा किया है। बता दें, बुधवार को रामकृष्ण मिशन के सभागार में फूलों की व्यावसायिक खेती पर आयोजित सेमिनार में कृषि मंत्री ने कहा कि सरकार का लक्ष्य चार साल में राज्य के 24 लाख किसानों को लखपति बनाने का है। किसानों को परंपरागत खेती के साथ साथ बागवानी से जोड़ इस लक्ष्य को साधा जाएगा। jpsc एग्जाम में अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में चार साल सात माह की छूट। झारखंड में पाँच वर्ष बाद हो रही सातवीं jpsc परीक्षा में अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में चार साल सात महीना तक की छूट का लाभ मिल सकेगा। बता दें, इसे कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दी गई है। पहले से निर्धारित अधिकतम और न्यूनतम उम्र में बदलाव किए बगैर इनकी गणना के लिए अलग अलग तिथि, माह और वर्ष का निर्धारण करने का प्रस्ताव कार्मिक विभाग ने किया है। तैयारियों के अनुसार अधिकतम उम्र की गणना 1 अगस्त 2016 की तिथि से होगी और न्यूनतम उम्र की गणना 1 मार्च 2021 की तिथि से। ऐसे होने से अधिक उम्र के अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में छूट का लाभ मिल जाएगा। रांची में नर्स के साथ दुष्कर्म का प्रयास। रांची के बेड़ो में 50 वर्षीय एएनएम के साथ दुष्कर्म के प्रयास की घटना के बाद आक्रोशित स्वास्थ्य कर्मियों ने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में ओपीडी सेवा ठप कर दी। घटना के विरोध में स्वास्थ्यकर्मी केंद्र के बाहर प्रदर्शन भी कर रहे हैं। आपको बता दें कि सोमवार देर रात नाइट ड्यूटी के लिए घर से आने के दौरान नर्स के साथ छेड़खानी, दुष्कर्म व गला दबाकर जान से मारने का प्रयास किया गया, जिसके बाद स्वास्थ्यकर्मी में आक्रोश है और वे हड़ताल पर चले गए हैं।
मनरेगा मजदूरी बढ़ाए केंद्र सरकार, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को पत्र लिखकर मनरेगा मजदूरी की दर बढ़ाकर दो सौ पंचानवे रुपये करने की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि झारखंड में मनरेगा के तहत कार्य करने वाले अकुशल श्रमिकों को एक सौ चौरानवे रुपये प्रतिदिन देना तय किया गया है। यह दर किसी भी राज्य के लिए तय दर से कम है। सीएम ने लिखा है कि श्रम विभाग झारखंड सरकार द्वारा 13 नवंबर 2020 को जारी अधिसूचना द्वारा अकुशल श्रमिकों के लिए न्यूनतम कृषि मजदूरी दर दो सौ पंचानवे रुपया अस्सी पैसा निर्धारित किया है। पंचायती राज कर्मियों का रांची में धरना प्रदर्शन। पंचायती राज कर्मी संघ के सदस्य रांची में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इनका मुख्यमंत्री आवास घेराव का कार्यक्रम है। बता दें, इसको लेकर रांची में भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। चौदहवें वित्त आयोग के तहत संघ के सदस्यों का धरना पिछले सैंतालीस दिनों से रांची के बिरसा चौक पर चल रहा है। बिरसा चौक पर प्रदर्शन कर रहे पंचायत राज कर्मी संघ के लोग चकमा देकर मंत्री आलमगीर आलम के आवास का घेराव करने पहुँच गए हैं। करीब 300 की संख्या में यहाँ आलमगीर आलम के आवास का घेराव कर रहे हैं। पुलिस बिरसा चौक पर बैठी थी और यह लोग मंत्री के घर तक पहुँच गए। चार फरवरी से बिजली विभाग चलाएगा बकायेदारों का कनेक्शन काटने का अभियान। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड फरवरी माह में बिजली के बकायेदारों से नब्बे करोड़ रुपए की वसूली करेगा। इसके लिए लक्ष्य निर्धारित कर लिया गया है। बता दें, झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने चार फरवरी से राजस्व वसूली शुरू करने और बकायेदारों का बिजली का कनेक्शन काटने का ऐलान किया है। चार फरवरी से विभाग के इंजीनियर बकायेदारों का कनेक्शन काटने का अभियान शुरू कर देंगे। विभाग के अधिकारियों के साथ बैठकर महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने सभी को उनके लक्ष्य से अवगत करा दिया है। झारखंड में फूलों की व्यावसायिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा, कृषि मंत्री। दिव्यायन कृषि विज्ञान केंद्र, रामकृष्ण मिशन आश्रम मोराबादी व जिला उद्यान पदाधिकारी कार्यालय के संयुक्त सहयोग से बुधवार को कार्यशाला हुई। इसका विषय था झारखंड में फूलों की व्यावसायिक खेती, वर्तमान परिदृश्य और संभावनाएँ। मुख्य अतिथि कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। बता दें, रामकृष्ण आश्रम के सचिव स्वामी स्वेशानंद जी ने कृषि विज्ञान केंद्र के क्रियाकलापों की जानकारी दी। कृषि मंत्री ने कहा कि प्रदेश के 25 फीसदी किसानों को फूलों की खेती करने के लिए राज्य सरकार अवसर प्रदान करेगी। इसके लिए सरकार प्रयासरत है। कृषकों को आमदनी बढ़ाने के लिए फूलों की खेती अच्छा विकल्प है। जमशेदपुर में एक्सप्रेस ट्रेनों को ठहराव के लिए रेल चक्का जाम शुरू। चक्रधरपुर रेल मंडल के हावड़ा मुंबई मुख्य रेल मार्ग के गोइलकेरा रेलवे स्टेशन पर एक्सप्रेस ट्रेनों को रोकने की मांग करते हुए आंदोलन शुरू हो गया है। बुधवार को नागरिक एकता मंच के आह्वान पर सैकड़ों लोगों ने रेल चक्का जाम कर दिया। बता दें, सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर स्टेशन में अनिश्चितकालीन रेल चक्का जाम शुरू किया गया।
किसान आंदोलन के सहारे मिशन बंगाल में उतरेगी कांग्रेस। झारखंड में सरकार में शामिल कांग्रेस ने बंगाल चुनाव में अपनी चमक और धमक बढ़ाने की कोशिश में अपनी पुरजोर ताकत लगा दी है। इस वजह से कांग्रेस नेताओं का दिल्ली दौरा भी शुरू हो चुका है। इसके अलावा किसान आंदोलन के सहारे भी कांग्रेस अपने नैया को पार करने में तेजी से जुटी है। बता दें, झारखंड में कांग्रेस के मुखिया रामेश्वर उरांव के दिल्ली दौरे में बंगाल चुनाव को लेकर गठबंधन की राजनीति पर एक नई बहस छेड़ दी है। दिल्ली में कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी के सी वेणुगोपाल से मुलाकात कर कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के साथ रांची लौटे मंत्री रामेश्वर उरांव ने बताया कि कांग्रेस बंगाल और असम चुनाव को लेकर खुद को मजबूत करने की कोशिश में जुटी है। झारखंड में नहीं होगी आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा। झारखंड में आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षाएँ नहीं होगी और इन कक्षाओं के स्टूडेंट को सीधे अगली कक्षाओं में प्रमोट कर दिया जाएगा। हालाँकि इसको लेकर अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन कई मीडिया रिपोर्ट्स के सूत्रों के हवाले से ऐसा कहा गया है। ऐसा कहा जा रहा है कि झारखंड में आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा इस साल नहीं कराई जाएगी। मीडिया रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने इन कक्षाओं के स्टूडेंट की परीक्षा नहीं लेने का प्रस्ताव दिया है। देश के आकांक्षी जिले के टॉप फाइव में बोकारो। नीति आयोग के जारी दिसंबर 2020 की डेल्टा रैंकिंग में बोकारो ने टॉप फाइव में अपनी जगह बनाई है। बता दें, यह सूबे का दूसरा जिला है जिसने देश के टॉप फाइव में अपना स्थान बनाया है। हालाँकि प्रयास के बावजूद बोकारो जिला गढ़वा से पीछे है। गढ़वा राज्य में नंबर एक पर है तो बोकारो नंबर दो पर है। वहीं जिला का साहिबगंज सबसे पिछड़ी है। बता दें, देश के 112 जिलों में 107वें रैंक पर है।